Hello friends, welcome to my YouTube channel. Guys, Rajasthan PTET four years वालों की फर्स्ट अलॉटमेंट लेटर जो है वो जारी कर दिए गए हैं। कॉलेज डॉक्यूमेंट्स वेरिफिकेशन के लिए कौन-कौन से दस्तावेज आपको तैयार करने होंगे इस पर भी बात करेंगे। पीटीईटी दो वर्षीय वालों की काउंसलिंग कब से शुरू होगी इस पर भी बात करेंगे। तो वीडियो काफ़ी इंपॉर्टेंट है आप लोगों के लिए, तो इस वीडियो को पूरा ज़रूर देखिए। वीडियो अच्छा लगे वीडियो को लाइक और शेयर ज़रूर करें। चैनल पर पहले आप विजिट कर रहे हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन बेल को ऑन कर लीजिए। जब आप नोटिफिकेशन बेल को ऑन करेंगे तभी मेरे नए वीडियो नोटिफिकेशन आप सभी लोगों तक आसानी से पहुंच जाएगी। तो चलिए स्टार्ट करते हैं आज का वीडियो। सो गाइस, जैसा कि आप लोग देख सकते हैं कि मैं पीटीईटी की ऑफिशियल साइट पर हूं। तो सिंपली आपको click here for BA BEd BSc BEd four year course यहाँ पर क्लिक कर देना है। क्लिक कर देने के बाद एक पेज ओपन हो जाता है। तो देख सकते हैं आप लोग कि दो लिंक एक्टिवेट किए गए हैं, print allotment letter, check admission status. तो सिंपली आपको प्रिंट अलॉटमेंट लेटर पर आपको क्लिक कर देना है। प्रिंट अलॉटमेंट लेटर पर क्लिक कर देने के बाद एक पेज ओपन हो जाता है, जैसा कि आप लोग देख सकते हैं। तो सिंपली आपको यहाँ पर अपना roll number, counselling ID, date of birth, payment option, फिर आपको लॉगिन कर देना है। तो आपको पता चल जाएगा कि आपको कॉलेज अलॉट हुआ है या नहीं हुआ है। कमेंट बॉक्स में आप लोग ये ज़रूर बताइएगा कि कितने नंबर वालों को कॉलेज अलॉट हुआ है और कितने नंबर वालों को कॉलेज अलॉट नहीं हुआ है। तो ये आपको कमेंट बॉक्स में बताना है कितने नंबर होने पर आपको कॉलेज अलॉट हुआ है और कितने नंबर आपके हैं आपको कॉलेज अलॉट नहीं हुआ है। तो कमेंट बॉक्स में अपने नंबर ज़रूर बताइएगा कि कितने नंबर वालों का जो है लिस्ट में नाम है उनको कॉलेज अलॉट हो चुका है। ठीक है, बात करेंगे दूसरी लिस्ट जो है वो कब तक जारी की जाएगी इसके बारे में हम लोग बाद में बात करेंगे। ठीक है, पीटीईटी फोर इयर्स वालों की फर्स्ट अलॉटमेंट लेटर जो है वो जारी कर दिए गए हैं। तो कौन-कौन से दस्तावेज आपको तैयार कर लेने हैं, तो देखिए अलॉटमेंट लेटर, सबसे पहले आपको अपना अलॉटमेंट लेटर डाउनलोड करना होगा। फिर इसके बाद जाति प्रमाण पत्र, मूल निवास, आय प्रमाण पत्र हो गया आपका, हाई स्कूल इंटर की मार्कशीट हो गई आपकी, और भी जो डॉक्यूमेंट्स हैं फॉर्म भरते समय जो भी डॉक्यूमेंट्स आपके पास हैं उन सभी डॉक्यूमेंट्स को आप लोग कलेक्ट कर लीजिए, दो सेट बना लीजिए। ठीक है, एक सेट आपका कॉलेज में जमा हो जाएगा और एक सेट आप अपने पास रखिए। ठीक है, जब आप अलॉटमेंट लेटर निकालेंगे तो उसमें आपको पता चल जाएगा कि कौन-कौन से डॉक्यूमेंट्स यानी कि कौन कौन से डॉक्यूमेंट्स आपको लगाने होंगे। कॉलेज में जाने के बाद डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन होगा आपका, सारे दस्तावेज आपको तैयार कर लेने हैं। तो प्रिंट अलॉटमेंट लेटर पर क्लिक करने के बाद जब आप अपना अलॉटमेंट लेटर निकालेंगे उसमें सारे डॉक्यूमेंट्स लिखे होंगे कि कौन कौन से डॉक्यूमेंट्स आपको कलेक्ट कर लेने हैं। तो मेरा मतलब कहने का ये है, ठीक है। तो सारे डॉक्यूमेंट्स कलेक्ट करने के बाद दो सेट बनवा लीजिए, एक सेट कॉलेज में, एक सेट अपने पास आपको रखना है, ठीक है। अब बात करेंगे पीटीईटी दो वर्षीय वालों की काउंसलिंग की प्रक्रिया कब शुरू हो सकती है, इसके बारे में जान लीजिए। तो पीटीईटी दो वर्षीय वालों की काउंसलिंग का जो शेड्यूल है वो 15 सितंबर के बाद ही जारी कर दिया जाएगा। कुछ चीज़ें हैं देख लेते हैं। Rajasthan PTET counselling after allotment letter. तो सबसे पहले देखिए गाइस, अभ्यर्थी को महाविद्यालय आवंटित नहीं होने पर दो सौ रुपये कटौती करके चार हज़ार आठ सौ रिफंड हो जाएंगे, किंतु महाविद्यालय आवंटित होने के उपरांत रिपोर्टिंग नहीं करने व शेष शुल्क जमा नहीं करवाने पर अभ्यर्थी के छः सौ रुपये काट कर चार हज़ार चार सौ रिफंड होंगे। जैसे मान लीजिए आपने काउंसलिंग करवा ली, ठीक है, पाँच हज़ार रुपये आपने सबमिट कर दीजिए कर दिए, फीस सबमिट करने के बाद आपको कॉलेज भी अलॉट हो गया, तो आपने एडमिशन नहीं लिया, तो उस स्थिति में छः सौ रुपये काट कर चौवालीस सौ रुपये यानी कि चार हज़ार चार सौ रुपये आपके रिफंड कर दिए जाएंगे। रिफंड अभ्यर्थी के स्वयं के बैंक खाते में होंगे, अतः आवेदन पत्र में नाम, खाता संख्या इत्यादि पूर्ण सावधानी से भरें। काउंसलिंग के उपरांत अभ्यर्थी को महाविद्यालय आवंटन की सूचना उनके पंजीकृत मोबाइल नंबर पर प्राप्त होगी। तत्पश्चात अभ्यर्थी ऑनलाइन द्वारा सभी वांछनीय दस्तावेज अपलोड करेंगे। उसके पश्चात शुल्क की शेष राशि बाईस हज़ार रुपये ऑनलाइन ई मित्र अथवा बैंक के माध्यम से जमा करवाएं। शुल्क जमा होने के पश्चात संबंधित महाविद्यालय द्वारा मूल दस्तावेज सत्यापन वेरीफाई करने के बाद अभ्यर्थी का प्रवेश कंफर्म होगा तथा अभ्यर्थी को महाविद्यालय आवंटन की सूचना प्राप्त हो जाएगी। महाविद्यालय आवंटन पत्र को डाउनलोड कर उसका प्रिंट निकालकर सुरक्षित अपने पास रख लें। अभ्यर्थी द्वारा चयन किए गए महाविद्यालय में प्रवेश शुल्क बाईस हज़ार रुपये फीस जमा होने और महाविद्यालय द्वारा वेरिफिकेशन होने के उपरांत ही अपवर्ड मूवमेंट कर सकता है। तो ठीक, ठीक है, तो प्रिंट अलॉटमेंट लेटर निकालने के बाद आपको पता चल चुका होगा कि आपको कौन सा कॉलेज अलॉट हुआ है। मान लीजिए वो कॉलेज आपको पसंद नहीं आ रहा है तो आप अपवर्ड मूवमेंट भी कर सकते हैं, लेकिन अभी तक अपवर्ड मूवमेंट का जो प्रोसेस है वो अभी लिंक जो है वो एक्टिवेट नहीं किया गया है। जल्दी अपवर्ड मूवमेंट का लिंक जो है पीटीईटी की ऑफिशियल साइट पर लिंक एक्टिवेट कर दिया जाएगा तीन से चार दिनों के अंदर। अपवर्ड मूवमेंट के उपरांत नया महाविद्यालय आवंटित नहीं होने की स्थिति में पूर्व में आवंटित महाविद्यालय जिस पर अभ्यर्थी ने रिपोर्टिंग की थी वही महाविद्यालय आवंटित रहेगा। मान लीजिए कि आपने अपवर्ड मूवमेंट कर दिया, अगर उस कॉलेज में सीट अगर खाली होंगी तो वो कॉलेज आपको अलॉट हो जाएगा, ठीक है। अगर आपको वो कॉलेज अलॉट नहीं होता तो पूर्व में जो आपको महाविद्यालय जो मिला है, जो इस कॉलेज आपको मिला है, वही कॉलेज आपको, उसी कॉलेज में आपको फीस जमा करनी होगी और उसी कॉलेज कॉलेज में आपको रिपोर्टिंग करनी होगी, ठीक है। शर्त ये है।
दूसरी बात गाइस कि आवंटित नहीं होने की स्थिति में आवंटित महाविद्यालय जिस पर व्यक्ति रिपोर्टिंग की थी वही महाविद्यालय आवंटित रहेगा और किसी भी स्थिति में फीस रिफंड नहीं होगी। अर्बन मूवमेंट होने पर नए आवंटित महाविद्यालय में ऑनलाइन रिपोर्टिंग करनी होगी। फीस तथा डॉक्यूमेंट्स अपलोड करने की आवश्यकता नहीं है, इसमें साफ साफ बताया जा रहा है, ठीक है। तो अगर आपके मन में कोई भी डाउट्स हों, कोई भी क्वेश्चन आप हमसे करना चाहते हैं तो कमेंट बॉक्स में कमेंट्स कीजिए, रिप्लाई आपको अगले वीडियो में मिल जाएगा, ठीक है। अगर आप काउंसलिंग से रिलेटेड कोई भी प्रॉब्लम्स अगर आपको आ रही है और काउंसलिंग से रिलेटेड कोई भी आपको कुछ भी चीज़ आपको पूछनी हो, कोई भी जानकारी आपको लेनी हो तो कमेंट बॉक्स में कमेंट्स कीजिए, रिप्लाई देने की मैं पूरी की पूरी कोशिश करूंगा। तो छोटा सा वीडियो था आप लोगों के लिए, वीडियो अच्छा लगा हो वीडियो को लाइक और शेयर जरूर करें। चैनल पर पहली बार विजिट कर रहे हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन बेल को ऑन कर दीजिए। जब आप नोटिफिकेशन बेल को ऑन करेंगे तभी मेरा नए वीडियो नोटिफिकेशन आप सभी लोगों तक आसानी से पहुंच जाएगी। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो के साथ। जय हिंद, जय भारत।